इधिये राजा दुरूनदन आपने हमारा देवदाह तो देखी या अब बताइए कि की राजधानी मानने से उसे विरोध किया जा जा है किस बात में कम है हमारा देवदा आपके कफिल वसकु से भागय में बागय की कमी है अर्थात अर्थात आप हमारे देवदत के भागी को ही ले लीजे आयूब में सिद्धार्थ से बड़ा है चिक्षित शूर वीर है पर तुब भागी से युवराज का पत्तो सिद्धार्थ को ही मिला क्या मैं अंदर आ सकती हूं आओ यह शूद्रा आओ कि यह सारे पक्वान मैंने स्वयम अपने हातों से बनाये मजले मामा उत्तम महराज कि आपने यशूद्रा को शमा करके हमारे हृदय का भार हलका कर दिया और बताइए महाराज शुद्धोधन के पुत्र का परीक्षा में प्रदर्शन कैसा रहा है शडियन तरच के विजय हुए हैं युवराज वैसे परीक्षा के पच्चात उन्होंने स्वयम को पूरे कपिलोवस्तों के सामने तरपोक और रंचोड प्रमानित कर दिया वो कैसे चीते का आखेट छोड़कर जंगल से बच्चे को उठा कर ले गए वो तो हमारा देवदत था जिसने चीते का सर काटकर महरात के चर्णों में अरपन कर दिया फिर तो ये बाद शाक्य कुल में फैला देनी चाहिए क्यों का होने वाला सम्राट तरपोक है सिद्धात की जगे देवदत को ही सम्राट बनाया जाए क्यों शमा करे मजले मामा पर अब अर्ध सक्के कह रहे हैं क्या सिद्धात में एक बच्चे के प्राण नहीं बचाए क्या सिद्धात ने सारी परिक्षा प्रथम रहकर उत्तीर नहीं की आपको विश्वास नहीं होगा परंतु सिध्धार्ट को कपिल वस्तु की प्रजा अपने रिदय में बसाती है तारे की चमक को कोई लाख मिटाने का प्रेफ न करें पर तारा चमकता ही है मजले मामा सुदार्ट ये लो मेरी तलवार मेरी चै में जब भी तुमें देखो एक शत्रिय के तरह अपने शस्त्र के साथ देखो इसका भार मैं नहीं हूटा सकता सिधार्ट की आचारे कोंडिन के साथ घनिष्टता भड़ रहे हैं यह उनी की संगत और शिक्षा का परिणाम है कि सिधार्ट स्थान की तरफ अकर्शित हो रहे हैं कि अधर कि अधर्ट करते अधर्ट कि अधर्ट करते हैं जा वादेख निए नहीं आरी अ हमां हम है मन्मेत ना उद्वेक पहले कभी नहीं था दे भी अ मैं सिद्दाद को समझ नहीं पा रहा हूं, कहो ऐसा कोई कार्य न कर बैठ है जिससे हमारे पुरोजो का नाम कलंग के तो, परन्तु वो अर्थे ही इन बाते नहीं करता हूं, हाँ उसकी बाते सत्य होती है, फिर भी मैं उससे अप्रसन न रहता हूं, क्यों पता नहीं प्रजा पर चले, पर वो विलक्षन प्रतिभार, वो अपना मार्क स्वैम सोचता है, वो उनमें से नहीं, जो आखे मूंद कर पीछे पीछे चलते हैं, परन्तु आकेले जाने पर मनुष्य भटक भी सकता है प्रशापती, बस यही भय आपके उद्वेक का कारण है, यदि का बविश्य नहीं बताते, तो यह भय कभी नहीं होता, और आपको सिधार्थ की सभी बाते सहच लगते, सत्त कह रही हो तूँ, उसके बाते मैं सहच स्विकार नहीं करता, जो की आप उससे बहुत स्निय करते, तो कुछ अनुचत करता हों क्या, नहीं, पर मर्यादा से अध कभी-कभी संकट बढ़ा देती है। आईए देव। अब आप सोचाएए देव। देव। नीन से बड़ा मित्र ने। और उद्वेक से बड़ा शत्रु ने। कुछ बातें इश्वर पर भी छोड़ देनी जाए। वो सब ठीक करें। आईए। शदोड़ प्रीघ शदोड़ सदोड़ शदोड़ सदोड़ सिदाट, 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 सिदाट विवारे दिते हिए दो विव्त कि अ महाराज आपका स्वफन जहां पहले प्रहर का है और ग्रंत अनुसार पहले प्रहर का स्वपन सच होता है आप स्वपन में सिधार्थ को ढूण रहे हैं अर्थात, आपके पत से उसका पत विपरीध है दूजा, आपने सिधार्थ को समाधी में देखा अर्थात, वो शांती के पत पर चलेगा शरीर पर मिट्टी और पौधे अर्थात, उसने समाधी कई दिनों से लगाई होगी उसने गेरुए रंग के कपड़े पहने अर्थात, उसकी विचार धारा मुनी और योगी की भांती होगा आप साचार्या कांगान्या अर्थात दिप्या शांत हो जाईएं, महाराज महाराज विचलित न हो पहले प्रहर के सववपन सत्य होते है कि इन तो स्के एक नई कई संकेथ होते है सवपन का आकलन व्यक्ति विशेश पर निर्भर करता है सवपन में आप उन्हें खोज रहे इसका र्थिय है ये किसी बात पर वो आपसे कहीं ही आगे निकल जाएंगा तो अपने आपने उन्हें समाधी में पाया इसका अर्थ ये है कि युवराज का संकल्ब द्रड़ है जो वो ठानेंगे वो करके रहेंगे आपने उन्हें मुनी की भाती देखा अर्थात लोग जैसे एक मुनी को पूछते हैं युवराज को भी वैसे ही पूछे माराज हम सब जानते हैं कि युवराज की जन कुडली में कई सिध्ध योग है और जिस राजा का संकल्ब द्रड़ होता है वही चक्रवर्ती होता है मैं आपके कथन से सहमत हूँ कि स्वत्नों का आकलन व्यक्ति विशेश पर निर्भर करता है अचार ये कंडिन्या तर आप से मतभेद है आपने सिध्धार्थ को वो ग्यान दिया जो मैं उसे देना नहीं चाहता था आपने सिध्धार्थ को आहिंसा ध्यान और मृत्यों का ज्यान दिया बहुच इतना था कुलगुरु वाचस्पती ने सच कहां महाराज आकलन व्यक्ति विशेश पर निर्भर करता है जो बालक आठ वर्ष की आयू में सारे शास्तर कंठस कर लेता हो उससे क्या चुपेगा महाराज वेदों और शास्त्रों में जगय जगय पर जीवन, मरण, मोक्ष, मुक्ति का उलेख है केवल इन उलेखों और उपदेशों से कोई सन्यासी नहीं बन जाएगा अब तक शम्षान वेरागे की भावना उनमें नहीं हुई है क्योंकि उन्होंने अब तक किसी भी मनुष्य की अथ्वा अपने स्वजन की मृत्यों नहीं देखी उन्हें मनुष्य रोग की अनुभूती नहीं हुई है और रही बात अहिंसा और ध्यान की तो अहिंसा उनका स्वभाव है और ध्यान उनकी रूची है महराज स्वभाव और रूची मनुष्य अपने साथ लेकर जनम लेता है उसे सिखाया नहीं जाता एक पक्षी की पीड़ा अत्वा एक जीव की मृत्यू देखकर जो बालक विहाल हो जाता है अनुष्य के दुख उसके लिए अमूल्य होगी आप, हम, यहाँ उपस्थित सब मौक्ष प्राप्त करना चाते हैं प्राप्त करने के कई मार्क भक्ति, वैरागित, ज्यान अब कौन सा मार्क चुनना है इसका आकलन भी व्यक्ति विशेश्पन निर्भर करता है फिर भी यदि आप सब गुणी जनों को मेरी शिक्षा प्रनाली अनुचित लगी हो तो मैं अक्षमा चाता हूँ महराज, मुझे यहां से जाने की अनुमती दे दीजिए आचार या कॉंडन्य रुपा करके दक्षिना स्विकार करें ऐसा क्यूं होता है चन्ना जब मनुश्य के जीवन में कोई साथ आता है तो उसे खुशी होती है और जब छोड़ कर चला जाता है तो गलानी देवी गोपा के जाने का दुख है आपको आई थी तो मन भर गया था गई तो मानो कुछ खाली पन जैसे आँख खुलते ही सौपन अद्रश्य हो जाता है अब मैं क्या कहूं युवराज इस प्रश्न का उत्तर तो केवल आचारे कॉंडे ने दे सकते हैं मन के विशय में वो अधिक जानते हैं हाँ परन्तु वो तो सवेरे से ही दरवार गये न जाने कब लोटेगा कुल्गुरु माई ये दक्षिना स्वीकार नहीं कर सकता क्यों अचारे के विश्वराज को दी गई मेरी शिक्षा महराज को उच्छित नहीं लगी आप उच्छित अनुचित को भूल जाई अचारे तो पर आप इस दक्षिना को स्वीकार कीजी नहीं, मैं अपनी शिक्षा के प्रतिफल्म में दक्षना लेता हूँ केवल एक भ्रामन होने के नाते आश्रित होकर भिक्षा नहीं मांगता क्या आप उच्पर आक्षेप कर रहे हैं अचारे कॉंडेल क्या आपने महाराज को प्रसंद करने के लिए असत्य नहीं कहा नहीं आचारे मैं इस राज्य का खुल गुरू हूँ मेरा कर्तवी यह है कि मैं राजा के प्रति इस राज्य के प्रति निश्थावान रहूँ कि कहीं उनका विश्वास खंडितना हो जाए वो चिंता मुक्त रहें कि वो अपनी प्रजा का अच्छा पालन कर सके क्या आपको ग्यात रही है कि असित्मुनी के एक कथन से पूरी की पूरी एक पीड़ी को कपिलवस्तु से निकाल दिया गया था और आपका भी इस राज़ी के प्रति यही करतव यह था आचारे कॉंडेन कि आप योवराज को शत्रियता का पाट पड़ाते आकी एक सन्यासी का गुल्गुरू आत्मा भागय को साथ लेकर आती है आपके अत्मा मेरे कहने से कोई सन्यासी नहीं बन जाता मैंने योवराज को वो प्रतियेक शिक्षा दी है जो एक गुरू को अपने शिश्षे को देनी चाहिए शमा करे गुरू वरिया जीवन निर्वा के लिए जो शिक्षा से समझोता करे उसे गुरू नहीं कहते परमहारिशी वालमिकी और सांदिपनी की दरा मुझे भी इस बात का सदयव भी मान रहेगा कि कुछ वर्ष मैंने आने वाले योग के योग पुरुष के सानिधिय में बिताए और वो मेरा शिश्य था कौंड़निय के विचार तो आपने सुने भाई महराज क्या अब भी आप मेरे विचार से सहमत नहीं है अब हमें आचारे कौंड़निय के वाना प्रस्त होने की इच्छा पूर्ण करनी चाहिए आपका क्या सुझाव है तुल्गुर वाचस्पति काजन उनके विचार और हमारे विचार भिन्न अर्थात आपका भी ये मानना है के आचार्य कि वाना प्रस्त होने की इच्छा पूर्ण कर दीजए परन्तु महाराज उनका रिक्त क्या स्थान कोई पूरा नहीं कर सकता और मैं शाक्यों का सियासन ने रिक्त नहीं रख सकता मात किये मैं सिद्धार्ठ को सन्यासी बनते नहीं देख सकता तेरी युवराज की हित को देखा जाए राजन तो कॉंडेन्नी का इछा को तुरंट पूर्ण करना चाहिए जुवराज वन में जाए या ना जाए पर अचार्य कॉंडेन्न को वन में जाना ही होगा कि सिधार कि सच कहते थे आचारे कॉंडिन ने कभी कभी आंके खुली होते हुए भी मनुष्य बेध्यान हो जाता है ऐसे कैसे देखो हम निकले थे महल जाने के लिए परन्तु पहुंच गए नगर्दवाई कि सुने अना क्या हो गया आपको अभी तो हीते वाई लोग इसे क्या हो गया है क्या हो जागे कुछ बोले दो सही अभी तो इसे क्या हो गया है यह नहीं रहे है किराक और मृत्ति का कोई भरोसा नहीं कब द्वार पर आजाए अरे वहों देखिए यूवराज आरे यूवराज अगर यूवराज ने इनके मृत शरीर को देख लिया तो क्या होगा हमारा तो नगर निकला हो जाएगा देखो हम ऐसा बरताओ करते हैं जैसे कि कुछ प्सुई है यूपलाईटण लोस्ति का सबилась क्या हुआ अब सबकी आँखों में आशू कैसे अब क्या बताएं युवराज वो अभी अभी सूखी हवा कि ऐसी आंधी हाई कि सबकी आँखें गिली कर गए आंधी मैं और चन्ना भी यही थे हमने तो कोई आंधी नहीं देखी सिधार्ट सिधार्ट क्या हुआ क्यों सासों से तेज दोड़ रहे हुआ इसने भैबीत क्यों हूँ आचारे आचारे कॉंडीनिया कपिल वस्तु के गुरुकुल को छोड़कर हमेशा के लिए जा रहे हैं क्या यह सत्य है गुरुदेव कि आप हमें छोड़का जा रहे हैं वान प्रस्त हो रहे हैं वान प्रस्त तुम्हें आठ वर्ष पहले ही होना चाहता था सिधार्थ और तुम्हारे कारण रुख गया तो आज भी रुख जाईये ना गुरुदेव आपके बिना यह सिधार्थ अधूरा है अगर आप मुझे इस तरह छोड़कर चले अरे सिधार्थ तुम जानते हो ना उस पेड़ पर एक चिडिया ने अपना घोसला बनाया जी वही जो रोज अपने बच्चों को अपनी चोच से खाना लाकर खिलाती है जी गुरुदेव आज उस चिडिया ने अपने उन बच्चों को घोसले से धक्का दे दिया है क्यों प्रश्ण तुम मैंने भी अपने आप से किया था क्यों तब ही मुझे प्रकृती के भेद का पता चला धर्ती पर गिरने से पहले उस चड़िया के उन बच्चों ने अपने पंक फड़ फड़ाए और देखते ही देखते वो उड़ने लगे परंतु गुरुदे मुझे पंक फ़हलाने नहीं आते मुझे जाना होगा सिधार्थ मेरा कर्तव ये पूरा हुआ मैंने अपना संपूर्ण ज्यान तुम्हें दे दिया है अब सन्यास आश्रम का समय आ गया है और सन्यास आश्रम का मार्ख वानपस्थान से ही है शास्त्रों में चार आश्रम का ज्यान दिया है और हर एक आश्रम का अपना एक महत्वा है परंतु गुरुदेव मेरी शिक्षा तो अभी अदूरी है आपने मुझे वानप्रस्थ और सन्यास आश्रम का ज्यान तो दिया ही नहीं कुछ बाते समझाई नहीं जाती सिधार्थ, समय के साथ साथ समझ में आती है राग, द्वेश, मोह, माया, वासनाओं के बंधनों में बंधोगे, तभी उसे छोड़ने का ज्यान होगा जिसका अनुभव नहीं, उसकी बाते भी निरर्थक हैं जैसे फल को पेड़ से तभी उतारा जाता है जब वो पूरी तरह पक जाए बैसे ही, बान परस्त और सन्यास आश्रम का ज्यान तुम्हें ग्रहस्त आश्रम के पस्चात ही होगा परदू ग्रहस्त आश्रम के पूर्ण होने के पस्चात मैं आपको कहां ढूंडूंगा उस समय तुम्हें मुझे ढूनने की आवश्यक्ता नहीं होगी सिधार्थ तुम सुवयम ज्यानी हो जाओगे कदाचित मैं ही तुम्हें ढूनते हुए आजाओं ये लो इसमें मेरा सारा ज्यान संजोय रखा है मैंने उचित समायाने पर इसका चिंतन करना तुम्हारे कुछ प्रश्णों के उत्तर तुम्हें अवश्य मिल जाएंगे गुरुदेव रुख जहिए गुरुदेव आपके बिना मैं अकेला रह जाऊँगा गुरुदेव रुख जहिए अचारे क्या तुम्हें रिगवेद की रिचा स्मरण है जी तो आखें बंद करो और बोलो तत तुम्हें असी सहे अहम असमी अहम ब्रह्मासमी जीवन किसी एक स्थान पर रुखता नहीं जैसे नदी का पानी बहता रहता है यदि वो एक स्थान पर रुख जाए तो दूशत हो जाता है अपने मंद को शान्थ कर दियान में पैठकर अपने विचारों पर अपनी भावनाओं पर सहीम पाने का प्रयत्म कर दिया शान्थ मंद मनश्य के प्रतियक समस्या का चिकित सिख़ता है तुम्हें अपने आप मुक्ती मिलेगी जाए शमा कीजिएगा महाराज, किन विचारों में खोए हैं आप, नित्य में भी आपका ध्यान नहीं है किशमा करें, हम आपका मनुरंजन नहीं कर पा रहे हैं, कोई तुरूटी हुई हमसे नहीं मोहिनी, आज मन चिन्ता ग्रस्त है किस विश है महाराज? असित मुनी के भविश्यवाने तुम भली भाती जानते हो उद्या और यूवराज की रुच्छी ध्यान के और बढ़ती जा रहे हैं ख्यमा करें महाराज, मोहनी बिल्कुल सत्य कह रही है अगनी है जो स्रजन करती है जिस अगनी से आनंद प्राप्थ होता है जो मन के वैराग्य को जलाता है और मोह पाश में जकर लेता है ठीक है मोहीनी आज से यूवराज का उत्तर दायत वो तुम्हारा काम शास्त्रत तुम मुसे सिखाओ बहराज, इस काम वासना से आज तक कोई नहीं जूटा है यूवराज को काम शास्त्रत का बाठ हम पढ़ है और हाँ महराज, शिरच्छेत कर दीजेगा हमारा यदि यूवराज, कामा रूड ना हो जाएं तो सिधार जितरा किन विचारों में डूबे यूवराज मा, मेरे मन में बार बार एक ही प्रश्ण उठाया है यदि मुझसे कोई अपराध हुआ है, तो मुझे दंड दे अचारे कोंडन्ने को पद से हटाने की क्या होशकता थी? क्योंकि वह स्वय में कान चाहते थे, वानप्रस्थ होना चाहते थे उन्हें तो अपने इच्छा से एकान तो मिल गया और मुझे अकेला पर अचारे कोंडन्ने मेरे हर प्रश्ण का उत्तर थे मेरी जिग्यासा का प्रति उत्तर थे अब मैं किससे प्रश्ण करूँगा और किससे उत्तर पाऊंगा? ईश्वर से? ईश्वर झो स्वयम एक प्रश्ण है वो प्रश्णी के उत्तर क्या देखा जो इश्वर बोलता नहीं जो इश्वर देखता नहीं वो इश्वर जिसका कोई ठिकाना नहीं नहीं सिध्धार्थ बल्कि यूं कहो कि सारी श्रिष्टी उसका ठिकाना है देखो ये सूर्य भी इश्वर का एक रूप है जो दिखाई देता है जो अपने धूप से तुम्हें चूता भी है और अपने उजाले में श्रिष्टी का ज्ञान देता है क्या ये किसी गुरू या अचारे से कम है और संध्या में जब ये डूप जाता है तो हम निराश नहीं होते क्यों क्योंकि हमें विश्वास है कि ये कल फिर आएगा एक नई सुभा के साथ सिधार के एक नहीं अनेक रूप होते हैं कभी वह आचारे कॉंड़नी के रूप में आता है तो कभी सूर्य बन गए तब बित्र के रूप में आता है तो कभी पुत्र बन गए नजानी कल तुम्हें किस रूप में मिल जाए आये महामंत्री जी स्वागत है आपका सुन्दर अत्ती सुन्दर यू राज अवश्य पसंद करें देवियों आज तक केवल शत्री अपनी मात्रि भूमी के लिए युद्ध करते आएं अपने तलवार के बल पर शत्रों पर विजय प्राप्त करते आएं परन्तु इस बार ये कारे आप लोगों को करना है तलवार तो हम उठा नहीं सकते हम तो बस पल्किय उठा सकते हैं तलवार से अधिक बेधक शस्त्र हैं आपके पास आपका सौंदर्य आपका स्रिंगार आपकी ये भाव भंगी माएं रती जैसी मादकता और उन सबसे सर्वो परी आपकी पुर्शों को समझने की शमता युवराज सुभाव से उदास है करुना से भरे हैं दूसरों के दुख को अपना दुख समझते हैं आपका ये कर्तव्य होगा कि आप सब उन्हें वैराग के विपरीत उंगली पकड़ कर जीवन का अनंद प्राप्त करने की शीक्षा दे उन्हें समझाएं कि संसार में जितना दुख है उससे कहीं अधिक सुख है ये रंगीन रातें ये मादक शरी ये सुर सुरा ये वो सुख हैं जिससे उनके मन में उठने वाली वैराग की भावना सदा के लिए समाप्त हो जाएं हम तो युवराज को देखने को बड़े आतूर हैं और हम आपको उनसे मिलवाने को जो गनिका उनके आसकती का कारण बनेगी वो समरागी का सम्मान पाएगी अति हुत्तम आप चिंतित नहों महमंत्री जीवन का ऐसा आनंद ना तो कभी उन्होंने सोचा होगा और ना ही कभी पाया होगा उदासी उनकी दास होगी और आनंद उनका साथी तेख न ये रतियां उनको काम देब बना के ही छोड़ेंगी हां और हमारा आपसे वचन है महमंत्री जी युवराज जल्दी ही स्वैम को पुरिश समझने लगेंगे उनसे उनका वैरागे छेन लेंगे हम दीदी क्या हम युवराज से लड़ने जा रहे हैं लडने नहीं हम उनसे प्रेम करने जा रहे हैं हम युवराज को युवराज से महाराज बनाएंगे कपिल बस्तु के लोग हमें बहुत बधाई देंगे अर्थाद युवराज यहां येंगे हाँ युवराज यहां येंगे सेच सेच युवराज कि अति उत्ता कि संगी तो अश्रूंगार युवराज को वैराग्य से वापस लिया है बस महराज आपने शिंद्रें युवराज से धार्थ बहुत जल्द अपना वैराग्य खो देंगा अनुच प्रणाम महराज तुम देवदा से कब लोटें अभी अभी लोटें महराज अभी ता खुश तो है जी और महराज दंड पानी सदा की भांती बात तो विश्रिकी कर रहे थे परंतु इर्षा की गन तो आही रहते आपसे और युवराज से दाट से बड़ी इर्षा करते हैं महराज महराज कौशल नरेश का राजदूत आया है महराज से मिलने की अनुमती चाहता है कौशल जी महराज महा कौशल का राजदूत क्यों उसे कहो कि हम राज जस्भा में मिलेंगे जो आ गया महराज महा कौशल महा मंत्री कौशल राज को संदेशा भेजो कि उनके अमंत्रन के लिए हम अभारी है जी उत्र का राज जाभिशेख हर पिता के जीवन के लिए सौभाग्य होता है हम आवश्य पधारिंग महा मंत्री राजदूत का उनका संमान दिया जाए जो आग गया महाराज महाराज क्या आपका कोशन राजज जाना उचित होगा मैं तो कहता हूँ महाराज किसी बात का निमित बनागर टाल दीजिए इस राज्या भिषेख का आमंत्रन केवल कौशल राज का शक्ती प्रदर्शल लगता है नहीं महराज आपको वहाँ अवश्य ही जाना चाहिए और यदि आपकी उनुमती हो तो मैं भी साथ चलूँगा मुझे भी कौशल लगरी देखनी है और साथ ही युवराज प्रसंजीत को भी अहां क्यों नहीं वैसे भी आज नहीं तो कल हमारा सामना प्रसंजीत से हो गई नहीं तुम नहीं जा सकते इन तो क्यों नहीं जा सकता यदि मैं तुम्हें ले जाओं तो मैं सिद्धार्ट को कैसे माना कर पाऊं तो आप से धार्ट को भी साथ ले चलिए नहीं देवदत इस समय कपिल वस्तु के भावी समराट को वहां ले जाना खत्रे से कम क्यूं हर बार से धार्ट की वज़े से मुझे सेहन करना पता है क्यूं आप उसे कोई भी कारण बता के मना नहीं कर सकते देवदत अपने विवेग की चोखट मत लांगो इतनी भी समझने कि महाराज से प्रस्ट नहीं करते जाए आसे महाराज देवदत की और से मैं शमा मांगता मैं उसे समझा दूना करोध में चीजों को नश्ट करने का सुभाब तुम्हारी मा से मिला है मा से कुछ तो मिला है पता से तो कुछ भी नहीं देवदत मेरी बात जांग से सुनो आज तक वही तो करता आया हूं जांग और एक बात कांट बांध लो महाराज को निराश करने का अर्थ है अपने ही भागे को ठोकर मालना से दाज से दूर जा रहे हैं माराज उसे भूग विलास में इतना डुबोदो इतना डुबोदो की सांस लेने की सुद न रहे उससे क्या होगा विलास का तेरेक उसे निश्क्री बना देगा तलवार जब अधिक समय तक मयान में रहती है तो उसे जंग लग जाता है और जंग लगी हुई तलवार पर प्रजा कभी भरोसा नहीं करती है समझे सत्य कथा उरुशार्थ कथा सुनो सुनो सिधार्थ कथा